Hey there, welcome to the Urdu Tenthies. तो फर्स्ट चैप्टर को आज हम लोग बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे और इस वीडियो को अगर तुम अच्छे से देखते हो तो तुम्हें इवन बुक रीड करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज हम लोग का टेबल ऑफ कंटेंट क्या क्या है, तो आज हम लोग Ismail Marethi के बारे में पहले जानेंगे जो इसके राइटर है। उसके बाद हम जो पढ़ेंगे जो है हम साथ ही साथ इसकी tashreeh भी पढ़ लेंगे। इसके बाद जो क्वेश्चन आंसर रहेगा, सवाल और जवाब, वो देख लेंगे और उसके बाद तुम्हारे चैप्टर के एंड में कुछ एमसीक्यू प्रैक्टिस कर लेंगे, जिसके बाद तुम्हें चैप्टर का मतलब एक तरह से तुम मॉक टेस्ट भी दे लोगे। तो चलो चैप्टर को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग राइटर के बारे में देखेंगे। तो मोहम्मद Ismail Marethi इसके राइटर है और इनका बॉर्न 1844 में हुआ था और 1917 में इनकी डेथ हो गई थी। तो सबसे पहले राइटर के बारे में जो यहाँ पे लिखी हुई है पांच पॉइंट मैं यहाँ पे लेके आया हूँ और मैं तुम्हें यहाँ पे बोल दूंगा, तुम्हें बस ध्यान से सुनना और एक बार रीड कर लेना, तुम्हें राइटर के बारे में अच्छा खासा पता चल जाएगा, जिससे तुम एक पेज आराम से लिख लोगे। तो तुम्हें मोहम्मद Ismail Marethi की पैदाइश मेरठ में हुई, मरेठी नाम है तो मेरठ में ही इनकी पैदाइश हुई। तो ये वाला लाइन तो तुम्हें कुछ याद ही नहीं करना है। इन्हें बचपन से पढ़ने लिखने का शौक था, अपने शौक और मोहब्बत से इन्हें बड़ी तरक्की की। कम उम्र में मुलाजिम हो गए, यानी इन्हें कम उम्र में जॉब मिल गई थी। इल्म अदब की दुनिया में नाम पैदा किया। Urdu फारसी के उस्ताद की हैसियत से इन्हें बच्चों के नफ्सियात, ज़ौक़, शौक़, दिलचस्पी, पसंद और नापसंद का जायजा लिया। यानी इन्हें बच्चों के मेंटालिटी के बारे में पता था, बच्चों के साइकोलॉजिकल ही इन्हें पता था कि बच्चों को क्या पसंद आता है, उसी टाइप की इन्होंने नज्म वगैरह लिखी Urdu और फारसी लैंग्वेज में। इन्हें तजुर्बात की मदद से इन्हें बच्चों के लिए नज़में लिखी और, और उनकी Urdu की दरस किताब तैयार की। किताबें हर ज़मा और इनकी किताबें हर ज़माने में मकबूल हुई और आज भी बच्चे शौक से पढ़ते हैं। इनकी किताबें आज भी शौक से पढ़ी जाती हैं और इन्होंने वही Urdu फारसी में इनकी बच्चों के लिए किताबें लिखी। उसके बाद मजीद हम लोग Ismail Marethi की इन किताबों में आसान और सलीस ज़बान इस्तेमाल की है। बच्चों के मिजाज, उनकी ज़हनी ज़रूरतों का ख़ास ख्याल रखें। इन्हीं किताबों की अहमियत आज भी मुसल्लम है। इन्हें मतलब कि यहाँ पे ईजी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया, यहाँ पे मतलब भारी भारी Urdu के लफ्ज़ या फिर बहुत ही भारी भारी फारसी के लफ्ज़ का इस्तेमाल नहीं किया गया, बहुत ही ईजी लैंग्वेज में किया गया जिससे बच्चे आराम से रिलेट कर पाए। और बस वही बात को एकदम रिपीट किया हुआ है एक ही दो लाइन में। छोटी छोटी बातों से बड़े नताइज पैदा करना Ismail Marethi की खास अंदाज है। बिलाशुबा वो आज भी बच्चों के सबसे पसंदीदा अहम अदीब है। वही बात जो हम लोग हर राइटर के बारे में लिखते हैं कि आज भी पसंदीदा है, आज भी मकबूल है इनकी राइटिंग, मतलब आज तभी तो तुम पढ़ रहे हो इस बात को। तो इसी बात को तुम्हें अगर एक दो बात पता चल जाए मोटा मोटी टॉपिक, तो तुम अच्छे से अपने से खुद से ज़बान में बना के लिख सकते हो। ये सब कोई बड़ी बात नहीं है। तो अब हम लोग HAMD स्टार्ट करते हैं। तो तारीफ़ खुदा की जिसने जहाँ बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। तो बेसिकली हम लोग इस लाइन में अल्लाह की तारीफ़ के बारे में बात कर रहे हैं। और उसके बाद मिट्टी से बेल बूटी क्या खुशनुमा उगाए, पहना के सब्ज़ खिलत इनको जवाब बनाया। मतलब मिट्टी से जो मतलब कि हरे हरे पौधे, सब्ज़ खिलत जो है उसके बारे में तारीफ़ हो रही है, ग्रीनिश के बारे में, नेचुरल चीज़ों के बारे में इसमें यहाँ पे बताया जा रहा है। यहाँ पे उसकी किबरियाई के अल्लाह की किबरियाई के बारे में बताया जा रहा है। और सूरज से हमने गर्मी पाई, पाई हमने गर्मी भी रोशनी भी, क्या खूब चश्मा तूने ए मेहरबा बनाया। चश्मे उस जगह कहते हैं जहाँ से पानी फूट के निकलता है। तुम्हें इस्माइल अलैहिस्सलाम का वाक़या भी पता होगा। तो हम लोग बात कर लेते हैं अब इसकी tashreeh की। तो पहले जैसे लाइन है तारीफ उस खुदा की जिसने जहाँ बनाया, कैसी ज़मीं बनाई, क्या आसमां बनाया। तो इसकी शायर है, शायर Ismail Marethi कहते हैं कि हमें खुदा की तारीफ़ करनी चाहिए जिसने ये दुनिया बनाई, कैसी ज़मीं बनाई और क्या आसमां बनाया। इस दुनिया में ज़मीन और आसमां को कोई नहीं बना सकता। बस सीधा सीधी tashreeh है इसका, जो तुम समझ रहे हो, जो लिखा हुआ है एकदम सिंपल लैंग्वेज में लिखा हुआ है और इसी को तुम अगर एक बार यहाँ पर रीड कर ले रहे हो तो अपने हिसाब से तुम पूरी की पूरी tashreeh अपने वर्ड में लिख सकते हो। अगर तुम्हें और भी इसमें एकदम मतलब कि तुम्हें इस चैप्टर के बारे में और एकदम मास्टरी हासिल करनी है तो तुम एक बार tashreeh पढ़ के एक बार बंद करके खुद से एक कॉपी में लिखने की कोशिश करना अपने दिमाग से, मतलब एक बार देख लेना, उसके बाद रिकॉल कर करके लिखने की कोशिश करना। तो इसके बाद तो तुम्हें इस चैप्टर में मतलब कि तुम कभी भी कोई पूरे साल भर तुम्हें इस चैप्टर अच्छे से याद रहेगा। तो सेकंड लाइन है मिट्टी से बेल बूटी क्या खुशनुमा हो गया पहना के सबसे खिलत इनको जवाब बनाया। तो इस लाइन का हम लोग का tashreeh लाइन से भी अल्लाह की बड़ाई बताई जा रही है। जैसे मिट्टी, मिट्टी में से एक लिविंग ऑर्गेनिज्म, एक पेड़ पौधे जो है एकदम ग्रीनिश और जिसमें तुम्हें ये सब उगाई, ये सब मतलब कोई नॉर्मल बंदा उगा ही नहीं सकता, तो ये अल्लाह की किबरियाई बताई जा रही है। इसके बाद है जो लाइन है सूरज से हमने पाई गर्मी भी रोशनी भी, क्या खूब चश्मा तूने ए मेहरबान बनाया। तो इस लाइन का हम लोग की tashreeh है ए मेहरबान खुदा ने सूरज को ऐसा चश्मा बना दिया जिससे दुनिया वालों को गर्मी भी मिलती है और रोशनी भी। ए खुदा तेरी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। मैं तुम्हें शुरुआत में बताया था चश्मा उस जगह कहते हैं जहाँ पर से पानी फूट कर निकलता है। तो यहाँ पर से सूरज को इस तरह से मानित किया जा रहा है, सूरज को मतलब कि रोशनी का चश्मा बताया जा रहा है जहाँ से रोशनी फूट के निकलती है, जिससे हमें गर्मी भी मिलती है और हमें रोशनी भी मिलती है। तो हमारे लिए सूरज कितना ज़्यादा यूज़फुल है। तो बस यही इसी अल्लाह की किबरियाई बताई जा रही है इस लाइन से भी। हम लोग अब आगे बढ़ते हैं HAMD में। तो ये प्यारी प्यारी चिड़िया फिरती हैं जो चहकती, कुदरत ने तेरी इनको तस्बीह ख्वाब बनाया। रहमत से तेरी क्या क्या है नेमतें मुयस्सर, इन नेमतों को तुझको है कदरदा बनाया। हर चीज़ से है तेरी कारीगरी टपकती, ये कारखाना तूने कब रायगा बनाया। कारखाना से मुराद यहाँ पे दुनिया है, ठीक। तो tashreeh इसमें, तो इसकी tashreeh जो है पहले लाइन ये प्यारी प्यारी चिड़िया फिरती हैं जो चहकती, कुदरत ने तेरी इनको तस्बीह ख्वाब बनाया। तो इस लाइन का tashreeh है Ismail Marethi कहते हैं कि ए खुदा तूने कैसे कैसे प्यारे प्यारे परिंदे चिड़िए बनाए, वो चहकते हैं तो लगता है कि ये सब तेरी तेरी तस्बीह कर रहे हैं। मतलब ये कहा जाता है ना कि सुबह में चिड़िया जो काएँ काएँ या फिर कौवा काएँ काएँ बोलता है, तो इस तरह से सब अल्लाह की तस्बीह बयान करता है। इस तरह से बत्तख है ना तब तब बोलता है, तो सब बोलते हैं कि बत्तख है ना तब्बत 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 यदा अभी धबी तब का तब बोल तब्बत बोलते हैं। तो इस तरह से जितनी भी चिड़िया है चरिंद परिंद वो एक दिन में एक पूरा कुरान ख़त्म करता है, ऐसा मतलब कहा जाता था। तो इस तरह से सारे चिड़िया वगैरह सारे परिंदे वगैरह हैं वो सब अल्लाह की तस्बीह बयान करते रहते हैं। और इसके बाद जो है रहमत से तेरे क्या क्या नेमतें मुयस्सर, इन नेमतों को तुझको कदरदा बनाया। तो इस लाइन का है कि ए खुदा तूने अपनी रहमत से कैसी कैसी नेमतें हमें अता की है, तूने तू ही इन नेमतों की कदर जानता है। ए खुदा तूने इस जहाँ में इस कायनात में जो कुछ भी बनाया इससे तेरी कुदरत और कारीगरी ज़ाहिर होती है। बेशक अल्लाह ने इस दुनिया में जितना भी कुछ बनाया है हर कुछ से अल्लाह की कारीगरी और अल्लाह की किबरियाई ज़ाहिर होती ही है। ये पहाड़ ग्रीनिश जितनी भी कुछ है, मतलब कि बारिश हवा पानी सबसे अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की बड़ाई ही नज़र आती है। उसके बाद लास्ट लाइन जो है हर चीज़ से है तेरी कारीगरी टपकती है, कारखाना तूने कब रायगा बनाया। तो इस मिसरे से हमें यही पता चलता है कि इस दुनिया में अल्लाह ने किसी भी चीज़ को फिजूल या फिर बेकार नहीं बनाया, हर चीज़ जो दुनिया में है वो कारामद और मुफीद है। तो बस इस तरह से हमारी HAMD की जो tashreeh थी वो मुकम्मल हो जाती है। और इसके बाद जो नज़म का जो मरकज़ी ख़याल है, ये एक नंबर में सीधा सीधी पूछा जाता है कि Ismail Marethi की जो HAMD थी उसका मरकज़ी ख़याल क्या था।
तो इस नज़्म का जो मरकज़ी ख्याल है इसमें तुम देखोगे कि सिर्फ अल्लाह की कारीगरी और अल्लाह की किबरियाई का बयान किया गया है इस पूरे HAMD में। तो यही इसका मरकज़ी ख्याल है। खुदा ने इस दुनिया में इंसान के लिए तरह तरह की चीज़ें बनाई और बहुत सी नेमतें अता की है। इंसान को इनकी कदर करनी चाहिए और अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ने जितनी भी चीज़, जितनी भी नेमतें हमें अता की है तो हमें उसका शुक्रगुजार होना चाहिए और बस इसी यही इस नज़्म का मरकज़ी ख्याल है। तो अब इतना कुछ करने के बाद हमारे पास आता है क्वेश्चन आंसर, मश्क़ी सवाल और जवाब जो तुम्हारे बुक में दिए गए हैं। तो बुक में जो पहला सवाल जो है तुम्हारा, शायर ने बेल बूटी को मिट्टी से उगाया हुआ क्यों कहा है, ये पहला सवाल है। तो इसका जवाब यह है, मिट्टी से पेड़ पौधे उगते हैं और इन पर बेल बूटे फूल फल लगते हैं, इसलिए शायर ने खुदा की कुदरत को जाहिर करने के लिए कहा है कि मिट्टी से खुदा ने किस कदर खुशनुमा बेल बूटे उगाए हैं। इस जितने भी क्वेश्चन आंसर मैं पढ़ रहा हूँ या फिर tashreeh थी, उसे मैं स्लाइड जब भी चेंज किया हूँ तुम्हें एक बार वीडियो पॉज करके खुद से रीड करना पड़ेगा। इससे होगा क्या कि तुम्हें एक बार अच्छे से खुद से एक बार पढ़ लोगे ना तो तुम्हें ये दोबारा रीड करने की या फिर दोबारा बुक खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक बार तुम रीड करते जाना। मैं तुम्हारे लिए एक बार पढ़ दे रहा हूँ, ये पूरा पूरी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बहुत से लोगों को होता है कि Urdu पढ़ने में दिक्कत होती है, तो इसलिए मैं एक बार पढ़ दे रहा हूँ। उसके बाद दूसरा जो सवाल है, सूरज को चश्मा क्यों कहा गया है? तो इसका जवाब है, चश्मा उस जगह को कहते हैं जहाँ ज़मीन से फूटकर पानी निकलता है। इसी तरह हर सुबह सूरज तुलू होता है तो इससे रोशनी और हरारत फूटती है, गोया सूरज रोशनी और हरारत का चश्मा है। तो मतलब यही है कि मैं तुम्हें पहले भी बताया था, जिस जहाँ पर से चश्मा उस जगह को कहते हैं जहाँ से ज़मीन से पानी फूट कर निकलता है। इसी तरह से सूरज को हम लोग ने चश्मा इस तरह से कहा गया कि वहाँ से रोशनी फूट कर निकलती है, जिससे हम लोग को रोशनी हासिल होती है, और यही इसका यहाँ पे पूरा बता दिया गया। तीसरा सवाल जो है, चिड़िया खुदा की तस्बीह कैसे करती है? मैं बताया था कि चिड़िया खुदा की तस्बीह करती है, यहाँ पे शायर ने भी जिक्र किया है, ये प्यारी प्यारी चिड़िया फिरती है जो चहकती है, कुदरत ने तेरी इनको तस्बीह ख्वाह बनाया। तो इधर चिड़िया जब चहचहाती है तो शायर तसव्वुर करता है, शायर इमेजिनेशन करता है। तो यहाँ पे शायर इमेजिनेशन क्या करता है, तसव्वुर करता है कि खुदा की HAMD सना कर रही हैं, कि ये जो चिड़िया चरिंद परिंद है ये खुदा की HAMD सना कर रही है, इसकी पाकी बयान कर रही है। बस सिंपल सा आंसर तुम्हें लिख देना, जो समझे हो बस वही आंसर लिख देना, ज़्यादा लंबा नहीं चाहिए, बस जो है जो तुम समझा रहे हो ना बस वही चीज़ को एक दो लाइन में लिख देना है आंसर में, और ये तुम्हारा हो जाता है, तीन चार मार्क्स ऐसे ही फिजूल आ जाता है तुम्हें। उसके बाद तीसरा जो चौथा सवाल जो है, आखिरी शेर में कारखाने से क्या मुराद है? तो मैं तुम्हें बता ही दिया था कि आखिरी शेर में कारखाने से मुराद दुनिया है। तो ये बात को याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, छोटा सा है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब चलो हम लोग यहाँ पर से मोटा मोटी हम लोग पूरा का पूरा चैप्टर कंप्लीट कर ही लिए हैं। तो अब क्विक रिवीजन के लिए हम लोग क्या करेंगे, कुछ एमसीक्यूज डिस्कस कर लेंगे, जिसका तुम अगर आंसर दे दे रहे हो तो उसके बाद समझ लो कि तुम्हें ये चैप्टर तुम्हारे लिए एकदम मतलब तुम इस पर मास्टरी हासिल कर चुके हो। तो सबसे पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे यह है, तो शायर Ismail Marethi किसकी तारीफ करने का कह रहे हैं? तो पहला जो है मिट्टी की तारीफ करने का कह रहे हैं, खुदा की तारीफ करने का कह रहे हैं, ज़मीन और आसमान की तारीफ करने का कह रहे हैं। तो तुम सोचो कि मिट्टी की भी तारीफ हो ही रही थी और ज़मीन और आसमान की भी तारीफ तो कर ही रहे थे, लेकिन इसमें बेसिकली क्या है, खुदा की तारीफ, खुदा की किबरियाई बयान कर रहे थे, खुदा की तारीफ कर रहे थे। तो इसका जो आंसर होगा खुदा की तारीफ। सेकंड जो है, आखिरी शेर में कारखाने से मुराद क्या है, तो मैं अभी अभी जस्ट बताया हूँ, इसका आंसर दुनिया, यस सही है, एकदम राइट। और, और नेक्स्ट जो तुम्हारा एमसीक्यू है वो है प्यारी प्यारी डैश डैश डैश। अगर तुम एक बार भी नज्म सही से पढ़े होगे या फिर तुम ध्यान से सुने होगे तो इसका आंसर तुम फट से दे सकते हो। प्यारी प्यारी रहमत, प्यारी प्यारी चिड़िया या फिर प्यारी प्यारी नेमत, क्या हो सकता है? प्यारी प्यारी नेमत भी तो हो सकता है। लेकिन यहाँ पे तुम यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो जैसे हमने में देखोगे सेकंड पैरा स्टार्ट हो रहा था, यहाँ पे लिखा हुआ था ये प्यारी प्यारी चिड़िया फिरती है जो चहकती, तो ये प्यारी प्यारी चिड़िया है यहाँ पे, तो बस इसका आंसर हो जाएगा बी आंसर हो जाएगा। और इसी के साथ तुम्हारा आज का ये जो लेक्चर था, ये सेशन था, ये कंप्लीट होता है और पूरा का पूरा चैप्टर मैंने तुम्हारा यूं एकदम चुटकी में करा दिया है। इससे तुम्हें एक बार अगर तुमने इस वीडियो को ध्यान से सुना होगा या फिर एक बार पॉज कर करके वैसे जैसे मैं बताया था वैसे रीड करके किया होगा, तो दोबारा तुम्हें बुक खोल के रीड करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर तुम चाहते हो कि मैं सारे चैप्टर का इस तरह के वीडियो बना के लाऊं तो तुम कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर नहीं बोलोगे तो मैं कैसे समझूंगा कि तुम्हें चाहिए या फिर ज़रूरत है या फिर नहीं, तो तुम्हें बताना पड़ेगा कमेंट करके। और तुम्हें इस वीडियो में क्या चीज़ सही नहीं लगा, क्या गलत लगा, वो सब तुम कमेंट कर सकते हो। मैं जानता हूँ थोड़ा सा पीपीटी में कहीं पे एक चश्मा में मीम छूट गया था और कुछ कुछ यहाँ पे दिक्कत हुआ, ये सारा खुद मैं खुद से एडिट किया हूँ, बहुत मेहनत लगती है इस पीपीटी को एडिट करने में और कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत गलती हो जाती है तो उसके लिए I am sorry. आता बनाने में आजकल आईपीएल चल रहा है तो आईपीएल में तुम किस टीम को सपोर्ट करते हो? मेरी तो सीएसके है। और इस टाइप की वीडियो मजी चाहिए होगी तो कमेंट करके बताना, कुछ भी हो तुम्हारा खुद का चैनल है यार, कुछ भी कमेंट करो, जैसी अच्छी बात बुरी बात कुछ भी है। अगर तुम चाहते हो इंस्टाग्राम पे डीएम करना या फिर बातचीत करना कुछ भी, मैं तुम्हें इंस्टाग्राम बता देता हूँ ये आईडी है और तुम मुझसे बात कर सकते हो। कोई भी डाउट हो या फिर कोई भी और सब्जेक्ट अगर चाहते हो, चाहते हो अगर फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर मैथ, कोई भी सब्जेक्ट का तुम चाहते हो कि तुम्हें वो समझ में नहीं आ रहा पर्टिकुलरली, तो तुम मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं तुम्हारे लिए उस सब्जेक्ट का भी वीडियो बना दूंगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ Urdu के लिए मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, तुम्हें जिस चीज़ में डाउट है वो चीज़ कमेंट करके बताओ, मैं उसके लिए कोशिश करूंगा पूरा तुम्हारे लिए वीडियो बना के तुम्हें समझाने की। और जब तक तुम्हें समझ में नहीं आएगा तब तक वीडियो आती रहेगी। तो बहुत ही ज्यादा बातें हो गई, बस तुम अपने फ्रेंड्स सबके साथ जरूर शेयर कर देना यार। शेयर नहीं करोगे तो फिर समझ Urdu बहुत ही लिमिटेड लोग लेते ही हैं और Urdu का कहाँ ही कुछ होगा, तो शेयर करना यार मस्ट है, तो बिल्कुल कर देना शेयर। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, अल्लाह।